Hello students, Lucky Smart Unacademy YouTube channel पर जो है आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो हमें उम्मीद है कि आप लोग का जो एग्जाम है बहुत ही अच्छा से गया होगा और आप लोगों का जो स्कोर है बहुत ही अच्छा आएंगे। तो आज के इस वीडियो में जो है जो भी स्टूडेंट आर्ट रखे हुए हैं उसका जो सेकंड सेटिंग था, सेकंड सेटिंग में जो है हिंदी का एग्जाम था, तो आप लोगों का हिंदी का एग्जाम भी बहुत अच्छे तरीके से गया होगा। और जिन छात्रों ने जो है फर्स्ट सेटिंग में मैथ का एग्जाम दिया गया था वो मैथ का भी आंसर की अपलोड कर दिए गए हैं। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो मैथ का भी जो है आप आंसर की मिला सकते हैं। और ये जो है हिंदी का आंसर की है। तो चलिए शुरुआत करते हैं और जो भी क्वेश्चन यहाँ पे मिलेंगे वो बिल्कुल राइट और सही सही मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पे देरी से अपलोड हो रहा है। देरी से अपलोड होने का एक ही रीज़न है कि यहाँ पर जो है हम आंसर मिला रहे थे और जो है हम भी क्या बताएं अब आपको, यानी कि कोई कोई काम कर रहे थे जिसके कारण जो है वीडियो लेट से आ रहा था। जो भी आपको मिलेगा वो सारा आंसर आपको एकदम करेक्ट मिलेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन में है, निम्न में से दलित आत्मकथा शीर्षक पाठ कौन है। निम्न में से बोल रहा है कि दलित आत्मकथा शीर्षक पाठ कौन है। यहाँ पर ऑप्शन ना बोलकर मैं डायरेक्ट यहाँ पे आंसर बोल दे रहा हूँ। निम्न में से दलित आत्मकथा शीर्षक पाठ कौन है, ये हो जाएगा आपको जूठन, यानी कि option number B will be right answer होगा। और यहाँ पे सेट कोड का बात करें तो सेट कोड यहाँ पे ई है, आप लोग यहाँ से मिला लीजिएगा। सेट कोड ई है, अगर आप लोगों का सेट कोड ई है तो डायरेक्ट जो है आप यहाँ से आंसर मिला सकते हैं। अगर नहीं तो आप क्या कीजिए, यहाँ पर क्वेश्चन पढ़िए, इसके बाद जो है आप यहाँ पर जो है आप टिक लगा सकते हैं। तो चलिए दूसरा नंबर क्वेश्चन में चलते हैं। दूसरा नंबर क्वेश्चन है, उसने कहा था शीर्षक कहानी में किस शहर का चित्रण है। उसने कहा था शीर्षक कहानी में किस शहर का चित्रण गया है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपको अमृतसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। तीन नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि कुरमाई का क्या अर्थ होता है। यहाँ पे क्या पूछा गया है, कुरमाई का क्या अर्थ होता है। तो कुरमाई का अर्थ हो, अर्थ होता है मंगनी। कुरमाई का अर्थ, अर्थ क्या होता है दोस्तों, तब मंगनी होता है, यानी कि option number B will be right answer. चलिए फोर नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। और फोर नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, यहाँ पे हम देखें फोर नंबर क्वेश्चन में पूछा गया है कि लोकनायक किसे कहा जाता है। तो लोकनायक यहाँ पे आपको ऑप्शन में दिया है कि लोकनायक किसे कहा जाता है, तो लोकनायक हम लोग जयप्रकाश नारायण को बोलते हैं, जो कि आपको ऑप्शन नंबर ए में दिया है। Option number A will be right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। फाइव नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, फाइव नंबर क्वेश्चन में हमसे पूछा क्या गया है कि नारी और नर एक ही द्रव्य की ढली दो प्रतिमा है, किस रचनाकार की पंक्ति है। नारी और नर एक ही द्रव्य की ढली दो प्रतिमा है, किस रचनाकार की पंक्ति है। यहाँ पे पंक्ति पूछा गया कि किसकी पंक्ति है, तो ये जो पंक्ति है रामधारी सिंह दिनकर की पंक्ति है, जो कि आपको ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। C will be right answer हो जाएगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का। सिक्स नंबर क्वेश्चन में देख लेते हैं। यहाँ पे क्या पूछा गया है, ओ सदा नीरा शीर्षक पाठ का संबंध किस विधा से है। ओ सीधा ओ सीधा नीरा जो है शीर्षक पाठ का संबंध किस विधा से है। यहाँ पे छह का हो जाएगा आपको यह जो है ना तो उपन्यास है, ना नाटक है, ना कहानी है, यह एक प्रकार का है निबंध है। छह का ऑप्शन नंबर जो है D will be right answer हो जाएगा। चलिए बात करते हैं सेवन नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। सेवन नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, सेवन में है चोर कैसे ताल है, चोर कैसे ताल है, यहाँ पे चोर कैसे ताल है ये पूछा गया। तो चोर जो है ये आपको एक प्रकार का गहरे ताल है, जो कि आपको ऑप्शन नंबर सी में दिया है, C will be right answer हो जाएगा। चलिए बात करते हैं एट नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। एट नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, यहाँ पर रामपुरवा कहाँ है? रामपुरवा पूछा गया है कि रामपुरवा कहाँ है। रामपुरवा जो है भीतिहरवा के पास है। रामपुरवा कहाँ है? रामपुरवा भीतिहरवा के पास है, जो कि आपको ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। A will be right answer. चलिए बात करते हैं next question, nine number question में देख लेते हैं। नाइन नंबर क्वेश्चन में पूछा गया है गंडक नदी का जल सदियों से कैसा रहा है? गंडक नदी जो है उसका जल सदियों से कैसा रहा है? तो गंडक नदियों का जल जो है सदियों से शांत रहा है। कैसा रहा है? शांत रहा है। नौ का option number B will be right answer हो जाएगा। और चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, टेन नंबर क्वेश्चन क्या है, सिपाही की माँ निम्नलिखित में से कौन है? सिपाही की माँ पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन है, तो सिपाही की माँ बिस्नी हो जाएगी। सिपाही की माँ कौन सी हो जाएगी? बिस्नी हो जाएगी, जो कि आपको ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। दस का option number A will be right answer हो जाएगा। चलिए बात करते हैं इलेवन नंबर क्वेश्चन। यहाँ पर क्या पूछा गया है, देश पर मर मिटने वाले लोग कौन पदबंध है? कौन सा पदबंध, यानी कि देश पर मर मिटने वाले जो लोग हैं वो कौन सा पदबंध है, ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, इसका क्या आंसर हो जाएगा। वैसे मैं आपको जो है पिन कर दूंगा, जिसका आंसर सही होगा उसको मैं पिन कर दूंगा, इसका क्या आंसर होगा। चलिए बात करते हैं बारह नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन में है कि बादल घिरे और मयूर नाचने लगे कौन वाक्य है? बादल घिरे और मयूर नाचने लगे कौन से वाक्य है? तो ये जो एक प्रकार का वाक्य है मिश्र वाक्य है। कौन सा वाक्य है? मिश्र वाक्य है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का, देख लेते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन। और यहाँ पर तेरह नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि ग का उच्चारण स्थान क्या है? ग पूछा गया है, ग का उच्चारण स्थान क्या है? तो ग का उच्चारण स्थान कंठ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कंठ। Option number A will be right answer हो जाएगा। चलिए बात करते हैं फोर्टीन नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है, यहाँ पूछा गया है च का उच्चारण स्थान क्या होगा। तो च जब भी आप बोलेंगे च, च बोलते हैं तो आपको क्या आ जाता है मन में? तालु। क्या आ जाता है? तालु, यानी कि option number A will be right answer. चलिए बात करते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, मैं हल्का सा छोटा करता हूँ। और यहाँ पे पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि फ का उच्चारण स्थान क्या है। प फ बोलते हैं तो फ में आता है ओष्ठ, प भी आता है ओष्ठ में, यानी कि option number A will be right answer हो जाएगा। चलिए बात करते हैं सोलह नंबर क्वेश्चन को, और यहाँ पर सेट कोड ई है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे क्या पूछा गया है, ग्रुप देश शब्द का संधि विच्छेद क्या है। ग्रुप देश, जब आप इसको क्या करेंगे, संधि करेंगे तो गुरु जर उपदेश आ जाएगा, जो कि आपको ऑप्शन नंबर सी में दिया है। सोलह का C will be right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। सत्रह नंबर क्वेश्चन में हमसे ये पूछा गया है कि हताहत शब्द का संधि विच्छेद क्या है। हताहत शब्द का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा। यहाँ पे हताहत शब्द का संधि विच्छेद हत जोड़ आहत हो जाएगा, जो कि आपको ऑप्शन नंबर सी में दिया है। C will be right answer. चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अठारह नंबर क्वेश्चन को यहाँ पे हम देख लेते हैं सिंपल सा।
अठारह नंबर क्वेश्चन में हमसे पूछा क्या गया है, नकलची शब्द में प्रत्यय क्या है। नकलची, नकलची शब्द में प्रत्यय देखें तो नकलची लास्ट में क्या आता है, ची आता है, जो कि आपको ऑप्शन नंबर डी ए में दिया हुआ है, ची, यानी कि option number A will be right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। उन्नीस नंबर क्वेश्चन, उन्नीस नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, उन्नीस में पूछा गया है निम्न में से शुद्ध शब्द कौन है। शुद्ध शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है ये पूछा गया है। शुद्ध शब्द का बात करें तो यहाँ पर शुद्ध शब्द वाल्मीकि हो जाएगा। शुद्ध शब्द यहाँ पे कौन सा है, वाल्मीकि है। उन्नीस का A will be right answer. चलिए बीस नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। यहाँ पे बीस नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, पूछा गया है कि नायक शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा। नायक शब्द है उसका स्त्रीलिंग रूप क्या होगा, तो नायक शब्द का स्त्रीलिंग रूप नायिका हो जाएगा। नायक शब्द का स्त्रीलिंग रूप कौन सा हो जाएगा, नायिका हो जाएगा, जो कि आपको ऑप्शन नंबर ए में दिया है, A will be right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं, इक्कीस नंबर क्वेश्चन को। और इक्कीस नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, जरा ध्यान दीजिएगा। इक्कीस में है तांबा शब्द कौन संज्ञा है। तांबा क्या पूछा गया, तांबा शब्द कौन सी संज्ञा है, तो ये इसका जो है आपको आंसर क्या करना है कमेंट सेक्शन में बताना है। जो भी आंसर सही होगा उसको मैं पिन कर दूंगा। चलिए बात करते हैं बाईस नंबर क्वेश्चन को। बाईस नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, बाईस में है राजपाल शब्द कौन संज्ञा है। राजपाल शब्द कौन सी संज्ञा है, तो ये जो है एक प्रकार का जातिवाचक है। राजपाल शब्द कौन सी संज्ञा है, एक प्रकार का जातिवाचक है राजपाल संज्ञा, यानी कि option number A will be right answer हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तेईस नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, तेईस में है सूरदास शब्द कौन संज्ञा है। सूरदास, सूरदास कौन सी संज्ञा है, ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। वैसे इसका सूरदास जो है एक प्रकार का व्यक्तिवाचक संज्ञा है। सूरदास कौन सी संज्ञा है, तो एक प्रकार का व्यक्तिवाचक संज्ञा है, जो कि आपको ऑप्शन नंबर बी में दिया, B will be right answer हो जाएगा। चलिए बात करते हैं चौबीस नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। यहाँ पे चौबीस नंबर क्वेश्चन को देखें तो यहाँ पे पूछा गया है कि कवि श्रेष्ठ शब्द कौन समास है। कवि श्रेष्ठ शब्द जो है एक प्रकार का तत्पुरुष समास है। कवि श्रेष्ठ शब्द कौन सी समास है, ये तत्पुरुष समास है। चौबीस का option number A will be right answer हो जाएगा। चलिए बात करते हैं पच्चीस नंबर क्वेश्चन यहाँ पे हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे पच्चीस नंबर में जाते हैं और पच्चीस नंबर क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है कि चक्रपाणि शब्द कौन सी समास है। चक्रपाणि जो है एक प्रकार का बहुव्रीहि समास है। चक्रपाणि कौन सी समास है, चक्रपाणि जो है एक प्रकार का बहुव्रीहि समास है, जो कि आपको ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। Option number A will be right answer हो जाएगा। और छब्बीस नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। छब्बीस नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, छब्बीस नंबर क्वेश्चन पूछा गया है आजन्म शब्द कौन सा समास है। आजन्म, आजन्म कौन सा समास है, यह एक प्रकार का अव्ययी भाव समास है। आजन्म कौन सा समास है, आजन्म जो है अव्ययी भाव समास है। आजन्म कौन सा समास है, अव्ययी भाव। छब्बीस का ए एकदम पूरा राइट आंसर है, सही आंसर है। चलिए बात करते हैं सैंतीस नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। सैंतीस नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया, यहाँ पर हम देखें सैंतीस में कि हाथ पैर कौन सा समास है। हाथ पैर जो एक प्रकार का द्वंद्व समास है। हाथ पैर कौन सा समास है, हाथ पैर द्वंद्व समास हो जाएगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, यहाँ पे क्या पूछा गया है, सफल शब्द का विलोम शब्द क्या है। सफल शब्द का विलोम शब्द हो जाएगा एक प्रकार का विफल। सफल, सफल शब्द का विलोम शब्द क्या हो जाएगा, विफल हो जाएगा। अट्ठाईस का सी एकदम सही आंसर हो जाएगा। अट्ठाईस का C will be right answer हो जाएगा। चलिए बात करते हैं उनतीस नंबर क्वेश्चन का। उनतीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं।
29 नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि प्रशासन शब्द का विलोम शब्द क्या है? प्रशासन शब्द का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? प्रशासन शब्द का विलोम शब्द हो जाएगा आपको निंदा। प्रशासन शब्द का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? निंदा हो जाएगा, जो कि आपको ऑप्शन नंबर ए में दिया है। A will be right answer हो जाएगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तीस नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? तीस नंबर क्वेश्चन में है पीठ दिखाना मुहावरे का अर्थ है। पीठ दिखाने मुहावरे का अर्थ है हार कर भाग जाना। पीठ दिखाने मुहावरा का अर्थ है भाग जाना। तो चलिए इकतीस नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। इकतीस का क्या है पूछा गया क्वेश्चन। इकतीस को थोड़ा छोटा करता हूँ और यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है कि माँ किसके भय से अपने लाल को गोद से नहीं उतारती? माँ किसके भय से अपने लाल को गोद से नहीं उतारती? तो यहाँ पर जो इसका सही आंसर हो जाएगा आ, गिर पड़ने के डर से नहीं, मिट्टी लगने के भय से जो है माँ भय माँ जो है अपने बेटे को लाल से जो है लाल को जो है गोद से नहीं उतारती है, जो कि आपको ऑप्शन नंबर डी में दिया है। इकतीस का D will be right answer. चलिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। बत्तीस नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? बत्तीस में पूछा गया है पुत्र वियोग से माँ का जीवन कैसा हो गया? पुत्र वियोग से जो है माँ का जीवन कैसा हो गया? यहाँ पे बत्तीस का जो हो जाएगा सुना सुना। पुत्र वियोग जो है माँ का जीवन कैसा हो गया? पुत्र वियोग से सुना सुना हो गया, जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। चलिए बात करते हैं तैंतीस नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। तैंतीस नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा है? जूठन शीर्षक पाठ हिंदी साहित्य की कौन विधा है? जूठन शीर्षक पाठ हिंदी साहित्य की कौन सी विधा है? तो जूठन यहाँ पे बात करें तो जूठन जो है एक प्रकार का आत्मकथा है। जूठक जो है कौन सी कथा है? आत्मकथा है, जो कि आपको ऑप्शन नंबर डी में दिया गया। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। यहाँ पर क्या पूछा गया है कि कलीराम हेडमास्टर किस पठित पाठ का पात्र है? कलीराम जो हेडमास्टर है किस पठित पाठ का पात्र है? तो कलीराम जो है एक प्रकार का जूठन का है, जूठन का है। कलीराम किसका है? जूठन का पात्र है। चौंतीस का ऑप्शन में B will be right answer. पैंतीस नंबर क्वेश्चन में देख लेते हैं क्या पूछा गया है। नावर सिंह के ललित निबंध का नाम क्या है? नावर सिंह के ललित निबंध का नाम क्या है? इसका भी जो आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, जो भी होगा सही उसको पिन कर देंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में देख लेते हैं। छत्तीस नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया, अंडे के छिलके के <clears throat> रचनाकार का नाम क्या है? अंडे के छिलके का रचनाकार कौन सा है? तो अंडे के छिलके का रचनाकार मोहन राकेश है। कौन राकेश है? मोहन राकेश है। अंडे के छिलके का रचनाकार कौन सा है? मोहन राकेश है। Option number A will be right answer. चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन और सैंतीस नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, कलर्क की मौत के लेखक का नाम क्या है? कलर्क की लेखक, कलर्क की मौत के लेखक का नाम यहाँ पर पूछा गया है। यहाँ पर जो है अंतोन चेखव क्या है? अंतोन चेखव, जो कि आपको ऑप्शन नंबर ए में दिया है। A will be right answer हो जाएगा सैंतीस का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। अड़तीस नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, ज्ञानंद पत्री के माता पिता का क्या नाम है? ज्ञानंद पति जो है उसके माता पिता का नाम निर्मला देवी एवं परमानंद यहाँ पर मैं हल्का सा छोटा कर देता हूँ। ज्ञानंद पति के माता पिता का नाम हो गया निर्मला देवी एवं परमानंद वाजपेयी। ज्ञानंद देवी, निर्मला देवी एवं परमानंद वाजपेयी जो है ज्ञानंद पति के माता और पिता के नाम है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा अड़तीस का। चलिए देखते हैं उनचालीस नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया। उनचालीस नंबर क्वेश्चन में आए, यहाँ पूछा गया रघुवीर सहाय के पिता क्या थे। रघुवीर सहाय जो है उसके पिता क्या थे, तो रघुवीर सहाय जो है पुलिस अधिकारी थे या वकील थे। ये दोनों में क्या होगा इसका आंसर हमें कमेंट सेक्शन में बताना है। रघुवीर सहाय के पिता एक प्रकार के पुलिस अधिकारी थे। चलिए बात करते हैं चालीस नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। <clears throat> क्या पूछा गया है, डरा हुआ मन बेमन जिसका बाजा रोज बजाता है। डरा हुआ मन बेमन जिसका बाजा रोज बजाता है, यह पंक्ति किस शीर्षक कविता की है, कौन सी शीर्षक की है, ये भी जो है इसका आंसर क्या होगा हमें कमेंट सेक्शन में बताना है। वैसे आप इसको छोड़ भी सकते हैं। पचास का आंसर देना है, सौ क्वेश्चन दिया गया। क्या पूछा गया, लाल पीला होना मुहावरे का अर्थ क्या है। लाल पीले पीला होना मुहावरे का अर्थ है क्रोध होना। क्रोध होना, क्या लाल पीला होना मतलब क्रोध हो जाना। इकतालीस का ऑप्शन नंबर ए। चलिए बात करते हैं बयालीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं हम। बयालीस नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, लोहे के चने चबाना मुहावरे का अर्थ क्या है। <coughs> लोहे का चने चबाना मुहावरे का अर्थ है कि कठिन परिश्रम करना। क्या होता है, कठिनाई में फंसना, ये गलत है, कठिन परिश्रम करना। Option number B will be right answer. चलिए बात करते हैं 43 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। 43 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से शुद्ध शब्द कौन सा है। शुद्ध शब्द कौन सा हो जाएगा, तो यहाँ पर जो है आस्तिक, यह यहाँ पर ऑप्शन के हिसाब से शुद्ध शब्द ये है, ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत, आस्तिक एक प्रकार का सही आंसर। चलिए बात करते हैं 44 नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। 44 नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है <coughs> कि लड़का शब्द में प्रत्यय क्या है। जब आप क्या करते हैं लड़का, लास्ट में क्या आता है अका, लड़का, यानी कि लड़का शब्द में प्रत्यय लड़का अका, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। 44 लड़का आका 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 आका, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही answer. Option number A will be right answer हो जाएगा। चलिए बात करते हैं 45 नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। 45 नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, 45 को नंबर क्वेश्चन है कि चचेरा शब्द में प्रत्यय क्या है। चचेरा लास्ट में क्या आता है, एरा आता है, तो यानी कि ऑप्शन नंबर रा एकदम will be right answer. चचेरा शब्द में प्रत्यय era, era sorry option number C इसका सही आंसर हो जाएगा। ए गलत है, era, option number C will be right answer हो जाएगा। चलिए बात करते हैं 46 में क्वेश्चन को देख लेते हैं। 46 में क्वेश्चन है, टिकाऊ शब्द में प्रत्यय क्या है। टिकाऊ शब्द में प्रत्यय पूछा गया है तो टिकाऊ शब्द में प्रत्यय टिकाऊ, लास्ट में क्या आता है आओ, यानी कि option number A will be right answer हो जाएगा। चलिए बात करते हैं 47 क्वेश्चन। 47 नंबर क्वेश्चन को देखें, यहाँ पे क्या पूछा गया है कि पराकाष्ठ शब्द में उपसर्ग क्या है। प्रकाष्ठ, पराकाष्ठ शब्द में उपसर्ग पूछा गया था। पराकाष्ठ शब्द में उपसर्ग जो हो जाएगा परा हो जाएगा, परा क्या हो जाएगा इसका सही आंसर हो जाएगा। 47 नंबर क्वेश्चन का। अब चलते हैं 48 नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। <clears throat> 48 नंबर क्वेश्चन क्या है, निराहार शब्द में उपसर्ग क्या है? निराहार शब्द में उपसर्ग जो है निर हो जाएगा। निराहार शब्द में उपसर्ग कौन सा हो जाएगा? निर हो जाएगा, जो कि आपको ऑप्शन नंबर डी में दिया, D will be right answer हो जाएगा। चलिए बात करते हैं उनचास नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। उनचास में है दुर्लभ शब्द में उपसर्ग क्या है? दुर्लभ शब्द में दूर जो है उपसर्ग है। दुर्लभ शब्द में क्या उपसर्ग है? दुर्लभ शब्द में दूर जो है एक प्रकार का उपसर्ग है। और पचास नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। पचास नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि हिंदी में पदबंध कितने भेद हैं? हिंदी में पदबंध के पांच भेद हैं। हिंदी में पदबंध के कितने भेद हैं? तो हिंदी में पदबंध का जो है पांच भेद है। और इक्यावन नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। इक्यावन नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि पलटन का विदूषक कौन था? पलटन का विदूषक वजीरा सिंह थे। पलटन के विदूषक कौन से थे? पलटन के विदूषक, विदूषक जो है वजीरा सिंह थे। चलिए इक्यावन नंबर हो गया। और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। बावन नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? बावन नंबर क्वेश्चन में है कि माया किस शीर्षक पाठ की पात्रा है? माया जो है सिपाही की माँ की पात्रा है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। और 53 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अ, 53, तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। आपको नेक्स्ट वीडियो में जो है 51 से 100 तक कंप्लीट कर देंगे। तो तब तक के लिए क्या करना है, जितने भी मैंने क्वेश्चन बताया उसको सही सही मिला लेना और वीडियो को भी शेयर कर देना है। और चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना है। पार्ट टू में जो है आपको 51 से 100 तक के क्वेश्चन मिल जाएंगे। तब तक के लिए जय हिंद।